Very good morning my dear students. Last video में हमने स्वास्थ्य संपदा इस पाठ को शुरुआत की थी। आधा इसका स्पष्टीकरण देखा था, जो लिखा है महात्मा गांधी जी ने एक पत्र के रूप में यह पाठ लिखा है। तो अभी तक इस पाठ में हमने क्या देखा, येरवडा से महात्मा गांधी जी ने येरवडा से पत्र लिखा है, जमना लाल जी को लिखा है और उनको क्या कहा था, स्वास्थ्य के बारे में बताया था कि शरीर को यथा अमानत समझकर, प्रॉपर्टी समझकर उसकी रक्षा करनी है। मौज मज़े के लिए गुड़ की एक डली भी नहीं खानी है और औषधि के तौर पर गुड़ की जगह पे महंगे से महंगे अंगूर भी खाएंगे तो चलेगा, अच्छा है, लेकिन गुड़ नहीं खाना है। उसके बाद क्या कहा था उन्होंने, भोजन को ग्रहण करने में उद्वेग नहीं करना है, प्रबलता नहीं करनी है, जल्दबाजी नहीं करनी है, धीरे धीरे खाना खाना है। दूसरा क्या कहा था उन्होंने कि गुड़ बिल्कुल छोड़ना चाहिए, गुड़ की जगह पे हमें शुद्ध शहद, दोष रहित हनी लेना है और मक्खन की जगह पे दूध, दूध की मात्रा बढ़ानी है। और पहुँचे थे हम जैतून के तेल तक। जैतून का तेल मैंने आपको दिखाया था, जिसको कहते हैं ऑलिव ऑयल, और उसका इस्तेमाल खाना बनाने में भी करते हैं और छोटे जो न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं उनको मालिश करने के लिए। तो उससे आगे का पाठ आज हम देखते हैं और पूरे पाठ में नियमित व्यायाम और हेल्दी फूड खा के हम हमारा स्वास्थ्य अच्छा रख सकते हैं, यही बताया है। नियमित व्यायाम और भोजन यहाँ तक हमने देखा था। अब यहाँ से आगे आज देखते हैं। देखो क्या है आपके टेक्स्ट बुक में।
साग में हरी सब्जी होनी चाहिए। आलू वगैरह लगभग रोटी का स्थान लेते हैं। इनमें स्टार्च होता है। तुमको स्टार्च की कम से कम ज़रूरत है और जितनी होगी वह सब गेहूँ से पूरी हो जाएगी। मक्खन दूध काफ़ी है। इसके घटाने बढ़ाने का आधार वजन के ऊपर है। देखिए क्या कहा है, पहला क्या है यहाँ पे, साग में। अब साग में मीन्स क्या, और उसमें क्या कहा है, हरी सब्जी होनी चाहिए। अब साग में मीन्स किसमें हरी सब्जी होनी चाहिए, तो जितने भी सब्जियों का रंग हरा है, ठीक है, जो यहाँ पे आपको दिख रहा है, देखो कैसा रंग है, हरा है। तो इस हरे रंग के सब्जियों में हमें कौन सी सब्जी खानी है, देखो इस तरह की सब्जियों का हमें सेवन करना है। आलू वगैरह, अब क्या फ़र्क है आपको दिख रहा है इन सब्जियों में और इन सब्जियों में, सब पत्ते वाला है और यहाँ पे आपको सब्जियाँ दिख रही है, दोनों का रंग भी सेम है, लेकिन हमें इन सब्जियों का ज़्यादा सेवन करना है। आलू वगैरह लगभग रोटी का स्थान लेते हैं। जो हमें रोटी से मिलता है वही आलू से मिलता है। इनमें स्टार्च होता है। अब स्टार्च क्या है, आलू में स्टार्च होता है तो स्टार्च की मात्रा हमारे शरीर में कितनी होनी चाहिए, उसके उपयोग क्या है, वो हम एक छोटा सा वीडियो है, दो मिनट का, दो अढ़ाई मिनट का वीडियो है, तो उसमें से हमें पता चलेगा कि एक्चुअल में स्टार्च क्या है और उसके बेनिफिट्स क्या है और कितनी मात्रा में वो हमें मिलना चाहिए। ठीक है, तो उसका वीडियो देखते हैं और फिर इसका एक्सप्लेनेशन, स्पष्टीकरण आगे कंटिन्यू करते हैं।
आज के इस वीडियो में हम स्टार्च से रिलेटेड सारे डिस्कशन करने वाले हैं, जैसे स्टार्च क्या होता है, स्टार्च कैसे बनता है, स्टार्च को और किस किस नाम से जानते हैं और स्टार्च का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है। और फिर इस वीडियो के लास्ट में हम देखेंगे कि क्या क्या सोर्सेज हैं स्टार्च के जो कि हमारे लाइफ को सस्टेन करने में हेल्प करते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि स्टार्च क्या होता है, तो स्टार्च एक तरह का कॉम्प्लेक्स फूड होता है जो कि कई सारे ग्लूकोज के कॉम्बिनेशन से बनता है। यानी अगर हम इसकी डिफिनीशन की बात करें तो इसकी डिफिनीशन है starch is a polymer of glucose which is called polysaccharide. अब इतने बड़े बड़े वर्ड का क्या मतलब है? इस पॉलीसेक्राइड वर्ड में पॉली का मतलब होता है लॉट्स ऑफ एंड सेक्राइड का मतलब होता है शुगर, और शुगर ग्लूकोज को कहा जाता है। यानी इस डिफिनीशन का कहने का ये मतलब है कि जब बहुत सारे ग्लूकोज आपस में एक दूसरे से बॉन्ड बनाकर एक कंपाउंड बनाते हैं, उसी कंपाउंड को हम लोग स्टार्च कहते हैं। ओके, अगर हम मैं आपको एक सिंपल भाषा में बताऊं तो starch is made up of combination of simplest food that is glucose. यानी स्टार्च एक कॉम्प्लेक्स फूड है, तो जाहिर सी बात है कि ये सिंपलेस्ट फूड के कॉम्बिनेशन से ही बना होगा। जब कई सारे ग्लूकोज एक दूसरे से बॉन्ड बनाते हैं, यानी हजारों ग्लूकोज जब एक दूसरे से बॉन्ड बनाकर जब वो कंपाउंड बनाते हैं तो उसी को हम स्टार्च कहते हैं। और स्टार्च और ग्लूकोज को हम एक जनरली नाम से जानते हैं जिसे हम कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। ओके, और ग्लूकोज को हम एक और नाम से जानते हैं जो कि है शुगर। और स्टार्च को भी कभी-कभी एमाइलम नाम से भी पुकारा जाता है। ओके, सो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। स्टार्च का अदर नेम है एमाइलम और ग्लूकोज का अदर नेम है शुगर, और इन दोनों को कलेक्टिवली हम कार्बोहाइड्रेट के नाम से जानते हैं। ठीक है, जब हम स्टार्च और ग्लूकोज दोनों की बात करते हैं तब हम उसे कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। सो, अगर अब हम स्टार्च के फॉर्मूले के बारे में बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है C six S ten O five bracket N plus S two. ये आपके स्क्रीन पर भी मैंने लिख दिया है। सो, अब हम स्टार्च के सोर्सेस के बारे में बात कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक हमने ये देख लिया है कि स्टार्च कैसे बनते हैं। मीन्स हजारों ग्लूकोज मिलकर स्टार्च को फॉर्म करते हैं। तो अगर अब हम इसके सोर्सेस के बारे में बात करें कि ये हमें किस किस चीज से मिलते हैं, तो वो है potato, rice, wheat, ETC. Okay, काफी सारे सब्सटेंस हैं जिससे हमें स्टार्च मिलता है। सो, अगर हम बात करें स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट, जो कि स्टार्च का जनरल नाम है, कि ये हमारे बॉडी को क्या प्रोवाइड करता है, जो कि हमारे लाइफ को सस्टेन करने में हेल्प करता है, तो फ्रेंड्स वो है एनर्जी। जी हाँ, स्टार्च जो होता है वो हमारे बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है। और कुछ ऐसे फूड होते हैं जो हमारे बॉडी के ऑर्गन को बनने में हेल्प करते हैं, जैसे प्रोटीन। लेकिन जो ये स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट होता है तो ये हमारे बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। तो।
देखा सभी ने स्टार्च का मीनिंग क्या है, स्टार्च कैसे होता है, उसका उपयोग क्या है। तो यह जो स्टार्च हमने अभी देखा, इसका उपयोग जो है, उसकी जो ज़रूरत है वो कितनी है, कम से कम ज़रूरत है। हमारे शरीर को स्टार्च की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। हम्म, और जितनी होगी वह सब गेहूं से पूरी हो जाएगी। और जो भी हमें चाहिए हमारे शरीर के लिए, जितनी भी ज़रूरत है स्टार्च की, वह कहाँ से मिलेगी हमें? गेहूं से मिलेगी, जो अब हम गेहूं की रोटी खाते हैं। मक्खन दूध काफ़ी है, बराबर है, मक्खन दूध ठीक है, वो बहुत हो गया, मतलब दूध और मक्खन भी लेंगे तो भी बहुत हो गया, बट आलू वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके घटाने बढ़ाने का आधार वजन के ऊपर है। इसका मीनिंग क्या है, इसका अर्थ क्या है? इसके घटाने बढ़ाने का, अब इसके मीन्स किसके घटाने बढ़ाने का, तो मक्खन और दूध आपको कितनी मात्रा में लेना है, खाना है, सेवन करना है, पीना है, वो किसके ऊपर मैटर करता है, आपका वजन कितना है। अगर आप ज़्यादा फैटी हो तो मक्खन और दूध का इस्तेमाल कम करना है, जो आपके वजन के ऊपर निर्भर करता है आपको ये कितना लेना है मक्खन और दूध, ठीक है। इसके आगे वजन के स्थिर हो जाने तक और हजम होता रहे तब तक मक्खन की अथवा दूध की या दोनों की मात्रा बढ़ाते जाना चाहिए। देखो क्या कहा है, वजन के स्थिर हो जाने तक, वजन स्टेबल होने तक और हजम होता रहे, जब तक हम खा रहे, जो भी कुछ हम खाते हैं पीते हैं वो हजम होता है तब तक हम उस चीज़ को सेवन कर सकते हैं। अगर दूध और मक्खन के सेवन से हमारा वजन नहीं बढ़ रहा है, वजन स्टेबल है, जो है वही है, वही रहता है, तो हमें उसकी मात्रा बढ़ानी है। अगर फैटी है तो मैंने बताया कम खाना है, और आप का वजन वो सेवन करने के बाद भी अगर स्टेबल है तो उसकी मात्रा बढ़ानी है। अगर आपको जो खा रहे हो पी रहे हो हजम हो जाता है तो आप उसका सेवन बिंदास कर सकते हो, ठीक है। देखो आगे क्या कहा है,
तरकारियों में लौकी तथा भिन्न भिन्न प्रकार की सब्जियां, फूल गोभी, पत्ता गोभी, बिना बीज की सेम, बैंगन, इन सब की गिनती अच्छी हरी सब्जियों में होती है। गेहूं का आटा चोकर मिला होना चाहिए। देखिए जो कहा है, तरकारियों में लौकी तथा भिन्न भिन्न प्रकार की सब्जियां। यहाँ पे आपको मैंने लौकी दिखाई है, ये जो है लौकी है।
तथा भिन्न भिन्न प्रकार की सब्जियां। उसमें कौन सी सब्जियां बताइए? देखो, फूल गोभी, पत्ता गोभी, गोभी, फूल गोभी, पत्ता गोभी और बिना बीज की सेम। यहाँ पे है सेम, बिना बीज की कहा है, इसमें बीज नहीं होना चाहिए, ऐसी सेम चाहिए। बैंगन, इन सब की गिनती अच्छी हरी सब्जियों में होती है। तो अच्छी और हरी सब्जियां कौन सी है, ऐसा आपको प्रश्न पूछा जाएगा तो उसका उत्तर क्या आएगा, क्या लिखेंगे? फूल गोभी, पत्ता गोभी, बिना बीज की सेम, बैंगन, इनकी गिनती किसमें होती है? हरी सब्जियों में। अब यहाँ पे आपको एक दिया है, देखो, गेहूं का आटा चोकर मिला होना चाहिए। अब गेहूं का आटा चोकर मीन्स क्या? ये देखो, गेहूं का आटा चोकर मिला होना चाहिए। चोकर मीन्स क्या? गेहूं का आटा छानने के बाद बचा हुआ जो भाग होता है उसे हम क्या कहते हैं? चोकरा हुआ। जो चोकर हुआ है। यदि गेहूं बिल्कुल साफ करके पीसा गया हो तो उसका कोई भी अंश नहीं फेंकना चाहिए। गेहूं हमने अगर साफ करके पीसने के लिए दिए हैं तो डायरेक्टली उसकी रोटी बनानी है, फिर चालनी का उपयोग करके हमें वो उसमें से जो बचता है, बचा हुआ होता है, वो निकालना ही नहीं चाहिए, डायरेक्टली उसका यूज़ करना है। क्या करना है, देखो दो टाइप्स बताए हैं। पहली बात है साग की सब्जी और दूसरी बताई है तरकारियों। तरकारियों इस शब्द से ही हमें पता चलना चाहिए कि तड़का मीन्स क्या, जिससे हम तड़का देते हैं, जिसको हम पका के खाते हैं। कौन सी सब्जी है वे? पत्ता गोभी, फूल गोभी, अभी जो इन्होंने नाम दिए हैं यहाँ पे चार, बिना बीज की सेम, बैंगन आदि। दूसरा क्या है बताया है, गेहूं हमें क्या करने हैं, गेहूं का आटा चोकर मिला हुआ होना चाहिए।
पीसा गया हो उसका कोई भी अंश नहीं फेंकना है। पीसने के बाद जो बचता है उसे फेंकना नहीं है, उसका इस्तेमाल करना है। फल में ताजे अंगूर, मौसम्बी, संतरा, अनार, सेब, अनानास लेने योग्य है। फल में हम ये सब फल खा सकते हैं, ठीक है। इसके आगे देखिए, तरकारियों में लौकी तथा भिन्न भिन्न यही है जो अभी हुआ है। इसका इफ़ेक्ट थोड़ा अलग हो गया, स्क्रीन पर रुकता ही नहीं है तो मैंने फिर दूसरा इफ़ेक्ट दे दिया, फिर भी वही हुआ है, ठीक है। कोई बात नहीं, वो तो स्पष्टीकरण हमारा हुआ है। आगे चलते हैं। आजकल जो प्रयोग अमेरिका में हो रहे हैं उससे मालूम होता है कि यह एक ही साथ बहुत सी चीज़ें नहीं मिला देनी चाहिए। एक टाइम पे एक ही चीज़ खानी है, एक टाइम पे बहुत सारी चीज़ें नहीं खानी है। नहीं तो बहुत जन क्या करते हैं, खाना खाते हैं, खाने के बाद तुरंत चाय पीते हैं, फिर उसके बाद तुरंत स्वीट खाते हैं, उसके ऊपर ही आइसक्रीम खाते हैं। तो ये सब हमारा क्या करता है, पेट बिगाड़ देता है, हजम नहीं होता है और बाकी के भी जो बीमारियां हैं पेट की वो बढ़ जाती है। तो हमें क्या करना है, एक साथ चीज़ें नहीं खानी है। तो कैसे खानी है, फल अकेला ही खाने से उसके गुण बढ़ते हैं। भूखे पेट खाना तो सर्वोत्तम है। अंग्रेजी में कहावत भी है कि सुबह का फल सोना है और दोपहर का चांदी है। इसलिए पहला खाना अकेले फल होना चाहिए। क्या तुम सुबह गर्म पानी पीते हो? देखिए क्या बताया है, फल अकेला ही खाने से उसके गुण बढ़ते हैं। अकेला मीन्स क्या, हमारे साथ कोई चाहिए क्या फल खाते समय? नहीं, फल अकेला खाना है, फल के साथ दूसरा कुछ भी नहीं खाना है। भूखे पेट खाना तो सर्वोत्तम है। अब हम भूखे पेट कब होते हैं? सुबह उठने के बाद। जब हम रात का खाना खा के सोते हैं तो सुबह तक बहुत बड़ा गैप आ जाता है, अंतर आता है।
समय में। तो हम सुबह पूरे भूखे पेट होते हैं तो सुबह उठने के बाद हम दिन की शुरुआत फल खा के कर सकते हैं। वैसा ही करना चाहिए हर एक जन ने अच्छे स्वास्थ्य के लिए। अंग्रेजी में कहावत भी है कि सुबह का फल सोना है और दोपहर का चांदी। सुबह खाएंगे तो बहुत अच्छा है और दोपहर का चांदी और रात का कुछ भी नहीं। इसलिए पहला खाना अकेले फल होना चाहिए। क्या तुम सुबह गर्म पानी पीते हो? फल के बारे में तो हो गया, सुबह फल खाना है, लेकिन गर्म पानी के भी फायदे हैं। क्या आप पीते हो? अगर आप पीते हो तो अच्छी बात है, नहीं पीते हो तो कल से शुरू करना है। गर्म पानी पियो तो हर्ज नहीं। तुमको चौबीसों घंटे की खुली हवा में रहने की इजाज़त मिल सकती हो तो लेनी चाहिए। खुली हवा में धीरे धीरे प्राणायाम कर सको तो अच्छा है। खुली हवा में धीरे धीरे प्राणायाम कर सको तो अच्छा है। रात की सर्दी से डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। कंबल गले तक अच्छी तरह ओढ़ लिया हो और तथा कान पर कपड़ा लपेट लो तो फिर कोई हानि नहीं। अब यहाँ पे शब्द आया है हर्ज। हर्ज मीन्स क्या? कुछ भी हमारा नुकसान नहीं। हर्ज मीन्स क्या? कोई भी नुकसान नहीं। ठीक है। दूसरी बात क्या दिया है? चौबीसों घंटे की खुली हवा में रहने की इजाज़त मिल सकती हो तो लेनी चाहिए। चौबीस घंटे तो हम खुली हवा में नहीं रह सकते हैं, क्योंकि हमें, आप तो स्कूल में आते हो पाँच छः घंटा तो स्कूल में बैठते हो, खुली हवा में बाहर सिर्फ स्कूल में आते जाते टाइम आपको खुली हवा मिलती है, तो भी वो भी आप अगर पैदल आते हो तो, नहीं तो गाड़ी से आते हो या कार से आते हो तो भी आप खुली हवा से नहीं आ रहे हो। इजाज़त मिल सकती हो तो मतलब किसकी इजाज़त लेनी है, अगर हमें पॉसिबल है तो।
और खुली हवा में भी क्या करना है, प्राणायाम करना है। हम तो हमारे बंद घर में बैठ के प्राणायाम करते हैं, तो अगर हमें पॉसिबल है खुली हवा में प्राणायाम करने का तो वहीं पे करना है। रात की सर्दी से डरने की ज़रूरत नहीं। जो अभी शुरू है मौसम, बहुत ठंडक होती है, तो डरने की ज़रूरत नहीं। तो क्या करना है, कंबल गले तक अच्छी तरह ओढ़ लिया हो। कंबल मीन्स क्या, देखिए ये हमने कंबल देख रहे थे हम, देखो कंबल गले तक यहाँ पे दिखाया है, अच्छी तरह ओढ़ लिया हो और कान पर कपड़ा लपेट लो तो फिर कोई हानि नहीं है, कुछ भी हमारा उसमें नुकसान नहीं होता है। ठीक है, आगे है चौबीसों घंटे शुद्ध से शुद्ध हवा श्वास के लिए फेफड़ों में जाए, यह अति आवश्यक है। चौबीसों घंटे फेफड़ों, यहाँ पे फेफड़ों में कैसी हवा जाती है हम देख सकते हैं। हवा तो नहीं दिख रही है, वो वैसे भी हमें नहीं दिखती है, लेकिन फेफड़ों का चित्र मैंने आपको दिखाया है। सुबह की धूप सहन हो सके तो इस तरह शरीर को खुली हवा में जितना खुला रख रख सकते हो उतना रखना चाहिए। सुबह की धूप लेनी है, विटामिन डी तो मिलता ही है, लेकिन उसके अलावा भी और बहुत सारे फायदे हैं धूप के। सुबह सुबह धूप में रहना है। माधव जी की गाड़ी चल रही है और हम तीनों के आशीर्वाद पावे। हमारा, हम जो तीनों जन हैं, हमारा आशीर्वाद सदा आपके साथ है। ठीक है, तो इन शॉर्ट इस पार्ट से हमें स्वास्थ्य कैसे अच्छे रखना है, क्या क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, फलों में क्या सेवन करना है, सब्जियों में कौन सी सब्जियां खानी है, प्राणायाम कहाँ पे करना है, हवा कौन सी लेनी है, कितने घंटों में लेनी है, ये सब बातें सिर्फ शरीर स्वास्थ्य के बारे में हमें इस पाठ से बताया है। इस पाठ के जो प्रश्न उत्तर है नेक्स्ट वीडियो में हम देखते हैं। आज यहीं पे रुकते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बहुत पढ़ाई कीजिए, वाचन कीजिए, खुद का ध्यान रखिए। Thank you so much and all the best. God bless you all.